दोस्तों ये एक homeless dog है डॉग को लालज देने के लिए Travis जान बूचकर एक मास के टुकड़े को बिल्कुल उसके नजदीग लटका देता है अगर ये डॉग इस मास के टुकड़े को खाने या चोरी करने की हिम्मत करेगा तो Travis उसे मार देगा अगली सुभर Travis अपनी बंदूक लेकर अपने घर से बाहार निकलता है जहां Travis देखता है कि वो मास का टुकड़ा अभी भी वही पर लटका हुआ है उस डॉग ने उस मास के टुकड़े को न तो खाया था और नहीं चुराया बलकि उस होमलेस डॉग ने तो सारी रात Travis के बाहर रखे सभी खाने की रखवाली करने में मदद की है Travis ये देखकर हैरान हो जाता है उसी दिन Travis का भाई अलिस अपने खेत में एक छोटे से भालू के बच्चे को पकड़ लेता है वो इस बात से अंजान होता है कि इससे वो कितनी बड़ी मुसीबत में पर सकता है तभी वो भालू का बच्चा गुराना शुरू कर देता है जिसकी आवाज की और उस भालू की मा अकरशित हो जाती है और वो Travis के छोटे भाई अलिस की और तेजी से आने लगती है अपने छोटे भाई अलिस की जान बचाने के लिए Travis अपने हाथ में एक कुलहारी लेकर तेजी से उस भालू की और भागने लगता है लेकिन अचानक Travis के वहाँ पहुचने से पहले वो होमलेस डॉग उस भालू पर जपट पड़ता है दोस्तों क्या आपके पास भी कोई प्यारा सा डॉग है कमेंट में